नमस्कार, मैं आस्था, मेरे चैनल Vrinderakhi पर आपका स्वागत है। आज मैं आपको मोहिनी एकादशी के बारे में बताऊंगी। जो वैशाख मास के शुक्ल पक्ष को एकादशी पड़ती है उसे मोहिनी एकादशी कहते हैं। पुराणों में कहा है कि इस एकादशी को करने से सभी पापों का नाश होता है। तो जो कथा है इस एकादशी की, ये मैं आपको सुना देती हूँ। इस एकादशी को भगवान विष्णु ने मोहिनी अवतार लिया था। जब समुद्र मंथन से अमृत प्रकट हुआ तो उस अमृत को लेकर असुरों और देवताओं में युद्ध जैसा माहौल बन गया। वह कहने लगे हम पिएंगे, वह कहने लगे हम पिएंगे। तो क्योंकि असुरों को वह अमृत बिल्कुल भी नहीं पिलाना था, भगवान विष्णु ने मोहिनी अवतार लिया, एक सुंदर देवी का रूप बनाया और असुरों और देवताओं के पास गए। असुरों से कहा कि यह जो अमृत है मैं सब में बांट देती हूँ। और असुरों ने उनकी सुंदरता को देखते ही सब भूल कर कह दिया ठीक है। और जैसा मोहिनी ने कहा वैसे वो दोनों पंक्तियाँ बनाकर बैठ गए। देवता अपनी पंक्ति में बैठ गए और असुर अपनी पंक्ति में बैठ गए। इस प्रकार भगवान विष्णु मोहिनी रूप धारण करके जब अमृत का कलश लेकर सबको अमृत पिलाने लगे तो एक जो दैत्य था वह कुछ समझने लगा और वह देवता का रूप धारण करके देवताओं की पंक्ति में जाकर बैठ गया। क्योंकि सूर्य और चंद्रमा सभी कार्यों के, हमारे सभी कर्मों के साक्षी होते हैं, तो वह यह देख लेते हैं। जैसे ही भगवान विष्णु सभी देवताओं को अमृत पिलाते पिलाते उस असुर को भी पिलाने लगे देवता समझ के, क्योंकि उसने देवता का रूप धारण किया हुआ था, तो सूर्य और चंद्रमा कहते हैं ये असुर है, देवता नहीं। तो भगवान विष्णु ने वैसे ही अपने हाथों को रोक लिया और थोड़ा सा अमृत उसके कंठ में चला गया था, जो उसने जल्दी से पी लिया। भगवान विष्णु ने तुरंत अपना चक्र निकाला और उस असुर का गला काट दिया। तो उसका जो शरीर अलग हो गया, धर अलग हो गया, परंतु अमृत के प्रभाव से वह अमर हो गया और वही राहु केतु बन के स्थापित हो गया। और इस दिन जो ये एकादशी थी, इसी दिन भगवान ने जो मोहिनी रूप धारण किया था, इसी के कारण इस एकादशी का नाम मोहिनी एकादशी पड़ गया। तो ये थी मोहिनी एकादशी की जो कथा है। और भी जो एकादशी के बारे में जितनी भी जानकारी है वह सब आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी, जो शास्त्रोक्त है, प्रमाणित है, पुराणों से ली गई है। तो आप वह सब जानकारी एकादशी के बारे में कर लें। एकादशी सर्वश्रेष्ठ है, बहुत ही फलदायी व्रत है, तो इसे सबको करना चाहिए। चैनल को अब आप सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसी जानकारी मैं आपको हमेशा देती रहती हूँ, और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली सभी वीडियो आप तक पहुँच सके। धन्यवाद।